cryptonic1 बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका। दोस्तों आज की जो कुछ न्यूज मैं आपको बताऊंगा कि जो फ्यूचर में जो न्यूज है जो मार्केट को इफेक्ट कर सकती है। दूसरी चीज, आज अगर मार्केट को देखा जाए तो बिल्कुल रेड है हर तरफ से, जो है जो मार्केट डाउन आई हुई है, लेकिन जो एनएफटी टोकन है कहीं ना कहीं वो एक स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट बना के रखी हुई है। और ये सपोर्ट कब तक हो सकती है दोस्तों? ये सपोर्ट केवल और केवल इनकी जो नेक्स्ट अनाउंसमेंट है उसके लिए वेट कर रहे हैं काफी लोग। जो नेक्स्ट जो अनाउंसमेंट है वो बहुत अच्छी आ गई तो यहां से ये टोकन शूट भी हो सकता है, इंटरेस्ट खत्म हो गया तो यहां से टोकन नीचे भी जा सकता है, ठीक है। तो किसी को भी अगर ये टोकन किसी के पास है तो वो अपने स्टॉप लॉस लगा के ही इसको होल्ड करे, अदरवाइज जो मार्केट की हालात आप देख रहे हो काफी जो है डाउन जा रही है। अच्छा, ये डाउन क्यों जा रही है, उसका रीजन क्या है? आ, एक अपडेट के साथ मैं आपको बताऊंगा। उसका रीजन है गैरी गेंसलर, इसने जो ईटीएफ को, जो सैक ने ईटीएफ को थोड़ा सा आगे कर दिया है और अभी के लिए इन्होंने मतलब ये समझ लो कि कुछ टाइम मांगा है, तो ये टाइम के हिसाब से अगर देखा जाए तो इनको डीले कर सकते थे ये लोग, इसलिए इन्होंने डीले किया। आ, कहीं ना कहीं एक कंफर्मेशन के भी संकेत है कि ये डीले करने के बाद जब भी इसका जो टाइम नेक्स्ट आएगा तो ये जनवरी के आसपास ये जो बता रहे हैं तो जनवरी के आसपास ये जाके अप्रूव भी हो सकता है और एकदम अप्रूव होगा और उसके अंदर मार्केट भी बुलिश हो सकती है। तो ये समझ लो कि जो मार्केट थोड़ी देर के लिए बीरिश है तो उससे डरने की या घबराने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, because the end of the day एक तो ईटीएफ की बड़ी न्यूज है, दूसरी हाल्विंग भी है, तो समझ लो मल्टीपल जो, आ, जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी ग्रैब कर रहे हैं bitcoin, because most of the जो लोगों को ये पता चल चुका है, मोस्ट ऑफ द गवर्नमेंट्स को ये पता चल चुका है, इंस्टीट्यूशंस, गवर्नमेंट्स और बड़े-बड़े जितने भी अमीर लोग हैं उनको पता चल चुका है कि बिटकॉइन की पावर क्या हो सकती है, क्या फ्यूचर में इसकी वैल्यू जा सकती है। कोई ये बोल रहा है कि 3 लाख डॉलर चला चला जाएगा, कोई कहता है कि वन मिलियन जो है डॉलर चला जाएगा, कोई अपने अपने प्रेडिक्शन फिर दोबारा से दे रहे हैं। जब बुलिश जो सेंटिमेंट्स होते हैं दोस्तों तो बीरिश एकदम एंड हो जाता है। जब बीरिश जो जागता है तो बीरिश ही न्यूज हर जगह होती है, लेकिन जब बुलिश आ जाती है, जब हाल्विंग के पास आते आते ही वो सारी बीरिश जो न्यूज होती है वो खत्म हो जाती है। ऐसे ही छोटी मोटी न्यूज जो ईटीएफ का डीले हो गया, ये छोटी मोटी न्यूज है, इससे बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। उल्टा आप ये समझ लो कि अगर ये न्यूज नहीं आती तो आपको फिर दोबारा से बाइंग करने का मौका नहीं मिलता। ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है, यहां पे आप बाइंग करके फिर दोबारा से मार्केट के अपडेट्स को ग्रैब करके अपनी अपॉर्चुनिटी तलाश कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों, तो इसके अलावा जो नेक्स्ट जो न्यूज थी वो भी मैंने बतानी है आपको, बहुत सारी न्यूज लेके आऊं आपके लिए। I hope कि ये न्यूज आपको लिए कुछ ना कुछ फायदा लेके आएगी। तो डब्ल्यू एस एम टोकन के बारे में मैं बताऊं आपको कि डब्ल्यू एस एम जो टोकन है इसका जो एक अपडेट है वो इस तारीख, इस महीने की जो 30 तारीख के आसपास ये ये जो ग्रैब कर रहे हैं 1 मिलियन टोकन जो W S M buy back. तो बाय बैक कर रहे हैं ये, और जो 30 तारीख तक ये बाय बैक कर लेंगे, वहां पे एक अच्छी न्यूज उसके बाद भी दे सकते हैं। मे बी सम बर्निंग, लेकिन बर्निंग इन्होंने अभी क्लियर नहीं करी है। मैंने उनके जो टेलीग्राम में बात करी थी तो ये कह रहे थे हमने बाय बैक के लिए बोला है, बाय बैक करने के बाद मैंने पूछा क्या करेंगे, तो इनका जो आंसर था ठीक है, सेटिस्फैक्ट्री था, कोई ऐसा इसमें कोई वो बात नहीं थी। इन्होंने बोला कि ये बाय बैक करेंगे जितने भी टोकन्स को वो उठा के हम स्टेकिंग में डाल देंगे, ठीक है। तो ये एक अच्छी बात है कि स्टेकिंग के लिए इन्होंने पहले से रिजर्व नहीं करा, यहीं से मार्केट से बाय बैक करके वो स्टेकिंग में डाल रहे हैं ताकि स्टेकर्स जो हैं उनको रिवार्ड प्रॉपरली मिल सके। जो एक अच्छी बात है दोस्तों, मार्केट से कहीं ना कहीं जो वॉल्यूम जो ज्यादा मार्केट में आ रहा है वो, वो ये बाय बैक करके वो स्टेकिंग में डाल रहे हैं। तो आ, उससे क्या होता है कि मार्केट में थोड़ी सी कमी आती है। ऑफ कोर्स ये वन मिलियन टोकन कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर इसके प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो वन मिलियन टोकन काफी सारे हैं। इसकी जो काफी सारी सप्लाई मार्केट में आ चुकी है 1.6 बिलियन के आसपास, और भी आने वाली है। मतलब ये समझ लो कि 2025 तक 2 बिलियन भी पूरी नहीं आएगी, तो समझ लो कि 200 मिलियन के अप्रॉक्स ये और मार्केट में आनी है, तो जो एक बड़ी बहुत बड़ी क्वांटिटी नहीं है। और उसके साथ साथ बर्निंग ऑफ कोर्स हो रही है, बर्निंग के साथ साथ बाय बैक भी हो रहा है। बाय बैक के साथ साथ ये जो कोई भी कम्युनिटी के लोग हैं, छह हजार डॉलर से ऊपर के जो कम्युनिटी मेंबर्स हैं, जैसे मैं और आप या कोई और भी होल्डर्स जो हैं, उन्होंने अपने टोकन बर्न किए हैं, केवल सिक्स थाउजेंड जो डॉलर के जो टोकन बर्न किए हैं। लेकिन उसके अलावा जो कंपनी ने भी दो मिलियन के आसपास टोकन बर्न कर दिए। तो बाय बैक बर्निंग और जो, जो, जो इनकी जो कम्युनिटी की बर्निंग भी रेगुलर चल रही है, जो एक अच्छी बात है, ठीक है। इसमें कोई बहुत बड़ा इन्फ्लेशन नहीं आने वाला, because already inflation आया हुआ है, और जो भी इन्फ्लेशन जो मार्केट में आ रहा है वो 200 मिलियन टोकन ही मार्केट में आएंगे। कब तक आएंगे दोस्तों? 2025 के मिड तक आएंगे। उसके बाद जो बाकी की जो सप्लाई होगी फिर 200 मिलियन और रह जाएगी, वो आएगी 2026 के लास्ट में। 2026 पता नहीं उससे भी ज्यादा 28 30 के आसपास है, तो वो आप अपने आप देख लेना। वो मैं आपको जो पहले मैंने उसके अंदर ऑलरेडी बताया है। तो एनीवे, तो मेरी ये एक अपडेट है कि W S M buy back हो रहे हैं, बर्न नहीं हो रहे दोस्तों, ये बात याद रखना, केवल बाय बैक हो रहे हैं। एक और अपडेट गेमिंग इकोसिस्टम की तरफ से ये है कि Y G G web three game summit होने जा रहा है, और समिट होने की वजह से गेमिंग इकोसिस्टम के अंदर एक उछाल आ सकता है। तो वो इसके जो स्पीकर होंगे, मैं आपको ये दिखा देता हूं। एक तो इनके जो स्पीकर होंगे वो जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो स्पीकर अगर जो 18 से 25 तारीख के बीच में ये जो आ, अपना इवेंट कर रहे हैं, इवेंट के साथ साथ ये जो अपनी अपनी जो अपडेट्स देंगे अपने जो गेमिंग इकोसिस्टम की, तो वहां यहां से आप देख सकते हो कौन कौन सा जो को फाउंडर है वो इसको इसको जो यील्ड गिल्ड गेम्स के जो सबमिट को ज्वाइन कर रहा है और इसके अंदर कौन कौन स्पीकर, कौन कौन से लोग स्पीकर हैं और वो स्पीकर जो है उनका जो करेंसी कौन कौन सी है उसके हिसाब से आप इसकी सेलिंग या बाइंग कर सकते हो। बिकॉज इसके अंदर जो अपडेट्स आती है वो एक ट्रू अपडेट्स देते हैं और अगर कोई इन्फ्लुएंसर या इसके अंदर कोई जो को फाउंडर इसके अंदर आ रहा है तो उससे रिलेटेड जो cryptocurrency है वो आप फाइंड आउट कर सकते हो। जैसे जैसे यहाँ पे एक्सी इन्फिनिटी के जो को फाउंडर आ रहे हैं उनका नाम है जेफरी करके है, जिहॉज जो शॉर्ट फॉर्म है, तो Axie Infinity and Sky Mavis के को फाउंडर है। और इसके अलावा यील्ड गिल्ड गेम्स के जो को फाउंडर है यहाँ पे और एनिमोका ब्रांड से रिलेटेड ये जो को फाउंडर है पे एज ए स्पीकर आ रहे हैं और स्पीकर आने की वजह से यहाँ पे काफी सारी अपडेट्स अपने अपने जो इकोसिस्टम की देंगे और उससे एक इनकी टोकन की हाइप बन सकती है। मे बी इस इवेंट के दौरान जो गेमिंग इकोसिस्टम में कुछ टोकन जो इसके अंदर जो लोग जिनके को फाउंडर यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उन cryptocurrency के अंदर थोड़ा सा उछाल देखने को मिले। तो इस इवेंट के अंदर जो जो लोग आ रहे हैं 18 से 25 तारीख तक के बीच में, तो इनके इवेंट्स को आप देखना हो या इसकी अपडेट लेनी हो तो यहाँ पे आप you know आप इसको देख सकते हो, उससे आपको काफी चीजों का बेनिफिट होगा, ठीक है। और इसके अलावा मैं कुछ और चीजें भी बता देता हूं। इसके अंदर मैग्नस कैपिटल के जो सीईओ हेड ऑफ इंचार्ज आ रहे हैं और पैरागोन दाओ फाउंडेशन के जो सीईओ आ रहे हैं और इसके अलावा को फाउंडर एएमजी दाओ के आ रहे हैं और सीईओ ओपी गेम्स के आ रहे हैं, तो ग्लोब ग्रुप के आ रहे हैं। तो दोस्तों ये सारे को फाउंडर कहीं ना कहीं जो अपने अपने प्रोजेक्ट को हाइप क्रिएट करने के लिए आ रहे हैं यहाँ पे, तो आपको इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना चाहिए। और एक और जो मेन चीज बताऊं कि एपेक इकोसिस्टम लीड के एप्टोस फाउंडेशन के भी जो एपेक इकोसिस्टम की जो लीड है वो भी यहाँ पे अवेलेबल होंगे। तो दोस्तों यील्ड गिल्ड गेम्स के जो सबमिट हो रहा है यहाँ पे, तो उसके ऊपर नजर बना के रख सकते हो और सीईओ को कम से कम देख सकते हो कौन कौन सी गेमिंग इकोसिस्टम इसके अंदर पार्टिसिपेट ले रहे हैं। उससे आपको जो आपकी जो नॉलेज है बहुत ज्यादा इंक्रीज होगी और इंक्रीज होने की वजह से आप अपने डिसीजन सही से ले पाओगे। तो नेक्स्ट जो अपडेट है दोस्तों नाकामोटो गेम्स की तरफ से है। यहाँ पे क्लियर वर्ड्स में लिखा हुआ है कि टेलीग्राम गेमिंग इकोसिस्टम तो आ, और नाका यहाँ पे इकोसिस्टम ऑन टेलीग्राम। तो दोस्तों यहाँ पे क्लियर वर्ड्स में लिखा हुआ है कि नाकामोटो गेम्स है वो टेलीग्राम के इकोसिस्टम मतलब टोन के टोन जो इनकी जो ब्लॉकचेन है उसको इकोसिस्टम को अपने साथ जोड़ रहा है। मतलब इनका जो टोकन है, इनका जो जो Nakamoto games might be coming on Ton blockchain, तो ब्लॉकचेन के साथ इंटीग्रेट कर रहा है, जिसकी वजह से इनके इकोसिस्टम मतलब टेलीग्राम के ऊपर इन्होंने स्टैट्स भी लिखा हुआ है यहाँ पे। तो 800 million user are getting to know Naka dollar Naka and its immediate earning and rewarding model.
for playing games and world of most messaging application. तो वर्ल्ड मोस्ट एप्लीकेशन कौन सी है दोस्तों? टेलीग्राम है, जहां पे ऑलरेडी मेंशन्ड है। तो टेलीग्राम के साथ एक कनेक्ट करेंगे और कहीं ना कहीं जो टेलीग्राम के यूजर हैं उनको, उनके लिए एक रिवार्ड का ऐसा इकोसिस्टम लेके आ रहे हैं जिसकी वजह से जो नाकामोटो गेम्स है उसके अंदर उछाल आ सकता है। और ये जो, जो फाइनल लॉन्च ऑफ यहाँ पे है, जो उन्होंने डेट भी लिखी है 20 नवंबर के आसपास। दोस्तों 20 नवंबर के आसपास है, तो अभी 17 है, तो ऑलरेडी काफी लोगों ने होल्ड किया होगा और इसके अंदर काफी सारा जो अप ट्रेंड देखने को मिला है नाका डॉलर के अंदर, जो नाका टोकन के अंदर। तो आ, अगर आप जैसे ही क्लोज आएंगे इस डेट के तो सेल द न्यूज करके आप इसको बेच के निकल सकते हो, ठीक है। एनीवे, तो एक और जो अपडेट है कुकॉइन की तरफ से है। कुकॉइन की तरफ से ये अपडेट है कि pyth network जो है वो उनका जो टोकन है डॉलर pyth, तो वो लिस्ट हो रहा है कुकॉइन के ऊपर और जो लिस्टिंग जो डेट है वो है 20 नवंबर के आसपास। 20 नवंबर के आसपास ये लिस्ट हो रहा है और यहाँ पे जो डिपॉजिट है वो अवेलेबल हो चुके हैं। और नेटवर्क कौन सा होगा? सोल नेटवर्क, बिकॉज जो pyth network है वो सोल इकोसिस्टम के ऊपर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं ये pyth network की काफी सारी जो चीजें हैं वो अप्रिशिएबल हैं। इसके बारे में हम एक और अलग से वीडियो बनाएंगे, pyth network क्या काम करता है और इसका टोकन जो मार्केट में आ जाएगा उसका भी एक रिव्यू देंगे कि ये टोकन बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अच्छा, ये तो हो गया कुकॉइन की लिस्टिंग। इसकी एक और लिस्टिंग आ रही है, यहाँ पे एक और लिस्टिंग है सेम pyth network की बिट्रियू एक्सचेंज के ऊपर। तो बिट्रियू एक्सचेंज ने भी सेम टाइम पे और सेम डेट के ऊपर इसको लिस्ट करने का फैसला किया है। तो ट्रेडिंग जो स्टार्ट हो रही है सेम टाइम फोर्टीन यूटीसी और 20 नवंबर। तो Pyth network is the largest fastest growing first party oracle network. Chain link का जो टोकन है उसका जो, अ, जो प्राइस ऑलरेडी बढ़ चुका है। तो नए ओरेकल जिनकी जो सर्विस अच्छी है, जैसे कहते हैं काफी स्टेटमेंट मैंने देखी है कि pyth network की जो, जो सर्विस है काफी अच्छी है, काफी अप्रिशिएबल है। वैसे काफी सारे जो ओरेकल से रिलेटेड और भी नेटवर्क मार्केट में आ रहे हैं, लेकिन इस टाइम अगर देखा जाए तो pyth network की एक हाइप बनी हुई है। हाइप में किसी भी टोकन को बाय करना ठीक नहीं है दोस्तों। अभी आ, आप पहले इसको टोकन को लिस्ट होने दे और जो एयर ड्रॉप जो जिनको ऑलरेडी मिली है वो बेचने की कोशिश भी करेंगे। जब एयर ड्रॉप बिक जाएगा, नॉर्मल जो वे में जब टोकन आ जाएगा तभी इसके अंदर एंट्री बनाना, और एंट्री बनाने से इसके चार्ट्स जिसको देखने आते हैं तो वो चार्ट्स देख ले, जिसको इसका फंडामेंटल और लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से देखना है तो वो देख ले, उसके बाद ही इस टोकन को बाय करना, ठीक है।
और साइडस जो टोकन है, साइडस हीरोज करके बहुत फेमस है और बहुत पुराना भी है। तो ये जो टोकन है, इस, ये इस इकोसिस्टम के दो टोकन है, साइडस एंड सीनेट, ठीक है। इन्होंने वोटिंग रखी हुई है। वोटिंग की जो डेट है वो है सोलह नवंबर से नवंबर 21, ठीक है। इसके बीच में वोटिंग करनी हो किसी को यहाँ पे जाके वोट कर सकता है। ये वोटिंग किस लिए दोस्तों? वोटिंग का जो मकसद ये है कि तेरह twenty three point thirteen percent मतलब तेईस परसेंट प्लस जो जो आ, जो टोकन है, इतने परसेंटेज के टोकन है, ये बर्न करने का एक एक दाव है क्रिएट कर रहा है। यहाँ पे अगर आप जाके इसके ऊपर क्लिक करते हो यस या नो के ऊपर, तो वो आपकी मर्जी है। तो तेईस परसेंट ये टोकन बर्न करने का इन्होंने फैसला किया है। तो 23 परसेंट जब ये बर्न कर देंगे तो इसकी एक हाइप आ सकती है, ठीक है। Voting system hold 350 senate to vote. तो अगर आपने वोटिंग करनी है तो ऐसे वोट नहीं कर सकते आप जा, जाके एकदम वोट कर दोगे। वोट करने के लिए इनका जो दूसरा टोकन है सीनेट करके है, उसको आपको होल्ड करना पड़ेगा जब आप वोटिंग करने के हकदार होंगे, ठीक है। एक और जो नेक्स्ट अपडेट है वो भी जबरदस्त है, इकोसिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, पुराना है लेकिन इन्होंने भी एक अच्छा एक प्रेजेंटेशन दी है। इसके ऊपर जाके आप इनका एएमए भी देख सकते हो, ठीक है। यूट्यूब के ऊपर इनका नवंबर 23 के अंदर ऑलरेडी हो चुका है, तो यहाँ पे देख सकते हो। इन्होंने भी अपने इसमें अपडेट किया है और जो इन्होंने क्वेश्चन किया था कि 10 पीएम नवंबर 15 के आसपास कर लो, मतलब दो दिन हो चुके हैं इसको, लेकिन आपके लिए फायदेमंद है ये न्यूज क्योंकि इन्होंने काफी सारी यहाँ पे अपडेट्स दी है अपनी जो टोकन और अपने इकोसिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए डेवलपमेंट के साथ साथ यहाँ पे जो tokonomics को और बढ़िया तरीके से बनाने का फैसला किया है। तो दोबारा से जो नेक्सो टोकन के अंदर जो है अप ट्रेंड देखने को मिलता है। अभी तक ये वैसे defi है, लेकिन अभी तक ऐसी कोई कंप्लेन जैसे डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंस के अंदर जनरली आती है हैकिंग की, कभी कुछ कभी कुछ, ये नेक्सो ने अपनी इमेज को अभी बना के रखा है। तो इसके इकोसिस्टम का टोकन किसी के पास हो तो वो भी आप इस, इसको पढ़ सकते हो। इसके एएमए को इन्होंने काफी कुछ बताया होगा, तो ये आपके लिए फायदेमंद होगा। तो दोस्तों बिटफिनेक्स बिटफिनेक्स <clears throat> जो एक्सचेंज की तरफ से एक न्यूज है, वो न्यूज ई कैश को लेकर है। ई कैश जो टोकन है वो काफी अच्छा समझा जाता है, एक्स ई सी बोला जाता है उसको। मैंने भी अभी रिसेंट इसका जो एक अपग्रेड चल रही थी उसका वीडियो बनाया था। तो इस टोकन को जो बिटफिनेक्स एक्सचेंज ने डीलिस्ट कर दिया है, तो डीलिस्ट जो हुआ है वो 23 नवंबर को वो डीलिस्ट हो जाएगा और डीलिस्ट होने के बाद यहाँ पे आप ट्रेड नहीं कर सकते, ठीक है। और किसी कारण से कोई अपने टोकन्स को वहां से ग्रैब नहीं कर रहा, तो वो जनवरी तक, जनवरी 18 2024 तक उनका जो टोकन है वहां पे आप अपना ग्रैब करके वहां से विड्रॉल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन्होंने यहाँ पे डेट मेंशन की हुई है।
अच्छा, एक बहुत ही जो बेहतरीन जो अपडेट है वो है आईसीपी इकोसिस्टम की तरफ से। वो अपडेट क्या है दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने एक application open for ICP lab 6.0 exchange, तो इन, इन्होंने अपने जो इकोसिस्टम से रिलेटेड जो डेवलपर के लिए एक विंडो ओपन करी है, जिसके अंदर विंडो के अंदर मतलब आप यहाँ पे अगर क्लिक करते हो आईसीपी डॉट लैब, तो इनकी जो आईसीपी डॉट लैब है इसके अंदर इन्होंने एक एप्लीकेशन जो स्टार्ट करी है, उसके अंदर ये डेवलपर को जो इंडिविजुअली काम कर रहा है, डेवलप कर रहा है कोई चीज, और इंडिविजुअली के साथ साथ यहाँ पे अगर कोई टीम के साथ कर रहा है तो कुछ भी डेवलप कर रहा है तो वो अगर यहाँ से फंडिंग या कोई भी हेल्प चाहता है तो यहाँ पे वो अप्लाई कर सकता है। उसको ये जो इनका इकोसिस्टम अगर आप ज्वाइन करके इनके इकोसिस्टम को कुछ बिल्ड करते हो तो एप्लीकेशन जो क्लोजिंग टाइम दिसंबर 15 है, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। कोई भी डेवलपर हो वो अप्लाई कर सकता है, इसके, इससे पूरी सपोर्ट मिलेगी इनके इकोसिस्टम से जुड़ने के लिए। आई होप इस बियर मार्केट में इतनी सारी अपडेट्स कहीं ना कहीं आपको अच्छी अगर लगी होगी तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों इसके अलावा हमारा एक प्रीमियम ग्रुप भी है जिसमें हम एक टोकन की लिस्ट प्रोवाइड करते हैं, उसके साथ साथ काफी सर्विसेज भी देते हैं। उसका डिस्क्रिप्शन आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो और इसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आई होप कि आप में से कोई अगर इसको ज्वाइन करना चाहता है, वैसे बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, लेकिन if you want to join you can do that. इसके साथ साथ मैं आपको एक डिस्क्लेमर भी दिखा देता हूं। वीडियो की काफी चीजें आपको अच्छी लगी होगी। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, have a good one, take care and bye bye.